अच्छा जी कितने साल पुराना है अंग्रेजू के जमाने के अच्छा लगभग सन पता है तो समयलो 47-47 की बात है तो अग्रेजू के जमाने नहीं बनवाई थी उन्हें आपने अभी एक निदेभा हुआ अभी जैन ध्रम से आहीं हो आपके के होती हुआ हुआ है हलो गाइस मैं साइवत्री आपका स्वागत करते हुआ आपके अपनी यूट्यूब चैनल एबंजड़ों में दोस्तों यह है रतिया का सवनागर इस्टेशन जो पी पुराला इस्टेशन है और अब यहां से न्यू लाइन निकलने वाली है तो यह इस्टेटन जो हुगा? यह जो हुगा? यह जो हुगा है देखे दोस्तों यह है सवनागर का स्टेशन और यह बहुत पुराना स्टेशन है यह पूरा बड़े-बड़े पत्थरों से बना हुगा है इसमें इटो का प्रियोग नहीं किया गया है और चूना और बड़े-बड़े पत्थरों से बनाए गया है यह ततिया से लगभग सत्रा किलोमीटर की दूरी पर है और एसे स्टेशन से जो ज्यान मंदिर है वो चार किलोमीटर दूरी पर इस्तित है लेवन का छोटा सा गाडन है लेवन का छोटा सा गाडन है अरे टूंदें ये कमरा तो मुझे पूंदें अच्छा जी कितने साल पुराना है अच्छा लगभग संपता है अच्छा लगभग संपता है संपाइलो सेंटाली साथाली स्की बात है तो अग्रेजों के जमाने नहीं बनवाई थी उन्में आपने अभी एक नहीं देखा हुआ वा विजेंद्रहम से आई ओपके के वहते हैं दाती है ये बनाः वी मंदर है ये वाला है और हमदर आप गुनने महीं चाहां देखा है ये टना संदर है बहुत है इस दीन महीं गुंच्टी है ये इस पह बना पर्दियू विज प्रण ने अंगल बनाई है अच्छा आय तो उसका में थी स्लाग था तब उस ये गुलाब का फिल बना हुआ हुआ है एक इंग पिक्चर का वहां साशी तरियों तो उस वाले मंदर गई अच्छा यह तो चौर अवे तो उसी टम थी बात या विदे जो में जमाने कुई नहीं बनवाया था है जहां कि ल दोस्तों यह पहले छोटा था इस्टेशन लेकिन अब काफी बड़ा हो गया क्योंकि यहां पे जैन तीर्थ है तो यहां पे जैनी लोग जान्दातर यहां दर्शन करने आते हैं और यहां पारा भी एक वर लाइन डलनी है तो उसके लिए यह वाला जो इस्टेशन है वो तूटेगा अंग्रोजय को जमाने का है जो वो तूटेगा और नया इस्टेशन के लिए यह उपर से विवस्ता की गई है जाने के लिए उस साइड बनेगा